तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि होम मिट सैनिटाइजर हम कैसे बना सकते हैं इसे बनाना बहुत ही आसान है और यह सिर्फ दो इंग्रेडियंट से दो मिनिट के अंदर रेडी हो जाता है 100% यह effective है और इसके इस्तमाल से हम आजकल जैसे बहुत सारे infections फैल रहे हैं कोरोना बहुत जादा चल रहा है तो उससे हम easily अपने आपको prevent कर सकते हैं तो चलिए अब देखते हैं इसे हमें कैसे बनाना है सबसे पहले यहां पर मैंने एक empty bottle ली है इसे अच्छे से वाश कर लीजिए और इसे अच्छे से सुखार लीजिए इस तरीकी कि आप कोई भी empty bottle का यूज कर सकते हैं अब मैंने यहां पर scale ली है क्योंकि मेरे पास में नापने का कोई measurement नहीं है इस कारण मैंने इसकी length इस तरीके से नाप ली है और इसे एक एक cm के distance पर मैंने इसे इस तरीके से marking कर ली है नीचे की तरफ मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि वो round है तो इसलिए मैंने 1.2 cm लिया है नीचे की तरफ और आप ये देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इस पर marking कर ली है जिससे कि जो proportion हम ले वो बिलकुल perfect हो इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है aloe vera gel मैंने यहाँ पर पतंजली का aloe vera gel लिया है आप चाहें तो आप किसी भी company का aloe vera gel यूज कर सकते हैं और अगर आपके पास मैं aloe vera gel नहीं है तो aloe vera से भी आप इसे बना सकते हैं उससे sanitizer कैसे बनाना है वो next वीडियो में मैं आपको ज़रूर बताऊंगी तो अभी इस तरीके से हमने marking कर रखी है तो आप यह देख सकते हैं 1-2 के proportion में हमें इसे लेना है तो पहले हम एक जो marking है first वाली marking वहाँ तक हम इसमें aloe vera gel को fill up कर लेंगे जो पहला निशान है हमें वहाँ तक aloe vera gel को fill करना है यह देखिए जो एक marking है last वाली वहाँ तक मैंने aloe vera gel को fill कर लिया है अब मैंने यहाँ पर लिया है isopropoil alcohol rubber alcohol यह किसी भी आपको medical store पर easily available हो जाता है इसमें 70% alcohol है अगर आपको वह alcohol available होता है जिसमें 99% alcohol है तो आपको थोड़ा सा water और मिलाना पड़ेगा अगर आपको यह medical store पर available नहीं होता है तो मैं Amazon की link भी आपको provide कर दूँगी जिससे के आप महाँ से जाके online भी purchase कर सकते हैं और इस तरीके से 1 to 2 के ratio में हमें इसे मिलाना है तो 1 part हमने aloe vera gel लिया था और 2 part हमें alcohol का इसके अंदर मिलाना है तो इस तरीके से इस alcohol की सिर्फ एक शीशी में हम करीबन 20 sanitizer easily हम बना सकते हैं यह sanitizer की कीमत होती है करीबन 100 rupees मार्किट में अभी चल रही है और यह alcohol मुझे आया है कुछ 165 rupees का जिससे हम 20 sanitizer बना सकते हैं तो यह बहुत जादा effective और बहुत जादा अच्छा है अब इस तरीके से हमें इसे अच्छे से शेक कर लेना है अब यह आदी ही bottle भरी है तो मुझे इसे पूरी bottle को बना है तो मैं 1-2 के proportion में फिर से alcohol और aloe vera gel को मिला कर इसे full bottle fill up कर लेती हूँ और यह आप देख सकते हैं यह homemade sanitizer बिलकुल ready है यह देखिए इस तरीके का कुछ color इसका आजाता है aloe vera gel के कारण और इसके खुश्बू भी बहुत अच्छी है साथ ही 100% effective है alcohol यह बहुत अच्छी से clean करता है अगर आपको ऐसा लगता है कि यह बहुत पतला है तो आप इसमें aloe vera gel और मिला सकते हैं अगर आप इसी proportion में रखेंगे तो वह जादा अच्छा होगा क्योंकि alcohol सारे किटाड़ों को मार देता है तो यही सही proportion है एक sanitizer बनाने का अब मैंने यहाँ पर एक paper की एक छोटी से strip ली है और उसके अंदर में लिख देती हूँ homemade sanitizer इस strip पर मैंने homemade sanitizer लिखके रखा है इस तरीके से अब यहाँ पर सेलोटेप की मदद से हम इसे अच्छे से इस पर stick कर लेंगे और यह देखी एक तरफ मैंने homemade sanitizer को stick कर लिया है और दूसरी तरफ हमारे निशान लगे हुए हैं जिसे कि हमें in future वापिस से sanitizer बनाना हो तो हम इजली इसको बना सकते हैं और यह देखी इस तरीके से हम इसका use कर सकते हैं यह बहुत ही अच्छा और बहुत ही effective sanitizer बनकर ready है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे like जरूर कीजेगा सभी लोगों में share कीजेगा कि सभी लोग घर पर sanitizer बना सकें क्योंकि अभी sanitizer बहुत ज़्यादा out of stock चल रहा है और मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलेगा जिसे कि आगे आने वाले और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिल सके कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक कियर